वर्दमान परिस्थितियों के दृष्टी गर्ध जहां एक और कोरोना वारिस के प्रकोप की चलते सामानी जन जीवन अस्व्यस्थ है वहीं दूसरी और आपराधिक प्रवर्ति के लोग अपराध खटनाओं में समलिप्त है जिला पुलिस लगातार अपने कर्तव्य को करते हुए कमान संभाले हुए है और अपराधियों के होसले पस्त करते में चुटी हुई है जिले के युवा पुलिस कप्तान श्री प्रदीब शर्मा के कुशल नेतरत्व में थाना सारंगपूर की पुलिस ठीब को अवैद मादक पदार्थ गांजा का परिवहन करते हुए तीन व्यक्तियों को दबोचने में सफलता हासिल हुई है जिला पुलिस अधिक्षक, श्री प्रदीब शर्मा के निर्देशन में अतिरिक पुलिस अधिक्षक, श्री नवल सिह सिसोधिया एवं स्टी ओपी सारंगपूर श्री पदम सिह बगेल के मार्गदर्शन में अवैद मादक पदार्थों की तसकरी पर अंकुष लगाने हे चलाय जा रही अभिहान के तहत इस कारवाई को अंजाब दिया गया स्रीमान पुलिस अधिक्षक को हो दाई जो अवैद दश्या अवैद मादक पदार्थों का परिवान विक्राई पर अन्मुष लगाने के लिए एक अभिहान चलाय जा रहा है पिछले एक मेने से अभियान चलाय इसी तार्थम में दिनांग पंद्रा शे दोजार बीस को करीब अठारा बजे प्रविक्षा दिन उतनी इक्षक को सुचना मिली कि तीम बदमास अलग-अलग घुलिया के कपड़े पहन कर बापाटलिया माता तरफ से आ रहे हैं कि विश्मस्ली सुत्र से सुचना प्राप्त होने प्र पिएसाइवाई से द्वार अपने टीम लटित कियो तद्धकल टीम लटितकर बात पड़िया रोड अपने मंदीर के सामने कबिलेश्वार मंदीर के सामने गेट पर चेकिंग करना शुरू की इसी दौन धर्म्यान वोटर साइकल्स आए उनके पास से नौ की लोग आवेद घांजा मादक पदार्थ मिला मुक्य पर ही जब तीकी क्यावे किये इसके नाम पता पुछने पर तीन नाम बताए रमेश पृता भागरत दांगी निवासी पृतलिया कला पंकरच पृता राम गोपाल जैस्वाल और राम गोपाल पिलता राम प्लाल जैस्वाल ये भी पिब्लय कलाके है थाना जिरापूर शेत्र के रहने वाले हैं ये गांजा सप्राइब करते लेजाते हुए इनके खिलाब आर्बटे बीस एक्ट कारवाई की गई है और अगे भी पता लगने की संभावना है और जिनका प्रिचारी और अच्छा काम किया है इसलिए इनाम है तुर स्रीमान पुरी सदिक्षिम नहों देखो पूसकार है तुर पस्ताव पर बजा जाएगा एक सब्सक्राइब